तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. दोस्तों मेरा नाम है आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थी, इस video में हम करने वाले हैं क्लास टेंथ के samajik vigyan के very very most important question, ठीक है। और 2022 बोर्ड एग्जाम बहुत ही जल्द आप लोगों का आने वाला है। मार्च में आप लोगों का पेपर है, मार्च में पेपर है और उसी की भी आप अच्छे तरीके से तैयारी कराई जा रही है। मार्च तक तो मैं इतना आप लोगों को अच्छे से तैयारी करा दूंगा कि आप लोगों को बोर्ड एग्जाम 2022 में एक परसेंट दिक्कत नहीं हो, बहुत अच्छे तरीके से आप बोर्ड एग्जाम 2022 दे पाओगे और 90 से प्लस मार्क्स आप ला पाओगे। हाँ, रेगुलर आप बने रहिए, जितना भी वीडियो आपको बना रहा हूँ, बस आप अगर वीडियो आप डेली अगर आप वीडियो आप मेरी देखते हैं, याद नहीं करते हैं, सिर्फ आप वीडियो देखते हैं तो आपको कोई फेल नहीं कर सकता है। अस्सी प्लस आप बस सिर्फ वीडियो देख के ला सकते हैं और जो बंदा वीडियो देख के उसको लिख कर याद कर ले तो उसका नाइन्टी प्लस से कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो चलिए आज की video में हम samajik vigyan के महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं और बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को बताना वाला हूँ और वो प्रश्न आप तैयार करके जाइए जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो। जैसे पहला प्रश्न आप देखिए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला प्रश्न अब हमसे ये पूछ रहा है, प्रश्न देखिए कितना मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रश्न हमसे ये पूछ रखा है कि जल संसाधन से क्या आशय है। आपको मालूम नहीं होगा कि ये प्रश्न कितना महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है। आपको वही मालूम चलेगा तो आपको समझ में आएगा कि हाँ कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है, लेकिन आप इसको याद करके ही जाइए, एग्जाम में पहुंचेंगे तब समझ में आएगा। जल संसाधन से क्या आशय है। अब जल संसाधन क्या होता है, कह रहा है कि पृथ्वी के भूतल पर, पृथ्वी के भूतल पर द्रव, ठोस एवं वाष्प के रूप में उपलब्ध जल को जल संसाधन कहते हैं। कह रहा है कि पृथ्वी का अगर भूतल है तो भूतल पर ठोस, द्रव, गैस, वाष्प के रूप में जो उपलब्ध हमारा जल है उसी जल को हम क्या कहते हैं, जल संसाधन कहते हैं। अब पृथ्वी पर उपलब्ध, पृथ्वी पर उपलब्ध कुल जल में से, पृथ्वी जितना भी पृथ्वी पे जल उपलब्ध है उस कुल जल में से संतानवे दशमलव पाँच परसेंट भाग समुद्रों में खारे पानी के रूप में है। पृथ्वी पर उपलब्ध कुल जल में से संतानवे दशमलव पाँच परसेंट भाग समुद्रों में खारे पानी के रूप में है। यही आपका जल संसाधन कहलाता है। बताइए कितना मोस्ट इंपोर्टेंट question है, याद करने में भी कुछ नहीं, याद हो गया सिंपल कि पृथ्वी के भूतल पर द्रव, ठोस एवं वाष्प के रूप में उपलब्ध जल को ही हम क्या कहते हैं, जल संसाधन कहते हैं। अब पृथ्वी पर उपलब्ध कुल जल में से संतानवे दशमलव पाँच परसेंट भाग समुद्र में खारे पानी के रूप में होता है। बस पहला प्रश्न याद हो गया, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। जस्ट इसी के साथ बढ़ूंगा अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर दूसरे की तरफ। प्रश्न नंबर दूसरा है, जल संसाधनों के दो प्रकार बताइए। देखिए ये भी प्रश्न बहुत ज़्यादा वहाँ तो पूछा क्या था, क्या जल संसाधन से क्या आशय है, और यह प्रश्न पूछ रहा है कि जल संसाधन के दो प्रकार बताइए। तो जल संसाधन के दो प्रकार निम्नलिखित है, कौन कौन? देखिए पहला हमने हाईलाइटेड करके अच्छे से लिख दिया। पहला सतह का जल, जैसे नदी, तालाब, झरने इत्यादि, यह जो सब है यह सतह के जल, यह पहला प्रकार है जल संसाधन का।
सतह के जल में नदी आ जाता है, तालाब आ जाता है, झरने इत्यादि। दूसरा होता है भूमिगत जल। तो भूमिगत जल में क्या कुआँ आ जाएगा, नलकूप आ जाएगा आदि। तो यह दो प्रकार हैं जल संसाधन के, सतह का जल और भूमिगत जल, जो कि हमने यहाँ पे जैसे मैं एग्जाम्पल देके आप लोगों को बढ़िया से बता दिया है। क्लियर हो गया ना प्रश्न? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर किसकी तरफ? तीसरे की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर तीसरा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। अब मैं अब देखिए प्रश्न नंबर तीसरा क्या बोल रखा है, बहुत ही प्यारा प्रश्न है। यह बोल रखा है कि सूचना एकत्रित करें। कह रहा है कि सूचना को आप एकत्रित करें कि उद्योग किस प्रकार हमारे जल संसाधनों को प्रदूषित कर रहा है। देखिए जल संसाधन कितने क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट बनते हैं, सारे क्वेश्चन बता दे रहा हूँ आप लोगों को। सूचना एकत्रित करें कि उद्योग किस प्रकार हमारे जल संसाधनों को प्रदूषित कर रहा है, तो आप उत्तर लिखेंगे कि उद्योग जल संसाधनों को निम्नलिखित प्रकार से प्रदूषित कर रहे हैं। कितने प्रकार से निम्नलिखित, अब कौन-कौन से हैं जिन किनके कारण जल हमारा जो जल संसाधन प्रदूषित हो रहा है। तो पहला है औद्योगिक अपशिष्टों का निस्तारण नदियों, झीलों एवं तालाबों आदि में किया जा रहा है। औद्योगिक अपशिष्ट, जो औद्योगिक होते हैं, बड़े-बड़े कंपनी होते हैं, उनका जो आ, अपशिष्ट पदार्थ होता है वहाँ से उनका अब अपशिष्ट पदार्थ नदियों में खोला जाता है, नदियों में बहता है। तो बताइए कि नदी में, झीलों में, तालाब में जाएगा तो उनके पानी को दूषित करेगा कि नहीं, तो वहाँ पे भी आप लोगों का जल संसाधन दूषित हो गया। दूसरा होता है औद्योगिक रसायन का निस्तारण खुली खदानों में करने से वर्षा जल द्वारा यह रसायन विभिन्न जल स्रोतों को प्रदूषित कर रहा है। जो औद्योगिक रसायन निस्तारण होता है, रिएक्शन जो लोग करते हैं केमिकल को, तो केमिकल रिएक्शन करने के बाद क्या होता है कि वर्षा जल वो जो खुली खदानों में करने से वहाँ पे खुली खदान में किया जाता है, बड़े-बड़े नदियों के तालाबों के किनारों किया जाता है और वहाँ से वो रसायन पदार्थ उसमें मिल जाते हैं, तो वहाँ से जल प्रदूषित हो जाता है। ये भी स्रोत उसका है क्या, जल संसाधनों को प्रदूषित करने का। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा की तरफ बढ़ चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, क्वेश्चन नंबर तीसरा समझ में आ गया ना, किन किन कारणों से जल संसाधनों के क्या हो रहे थे, वहाँ पे जल संसाधन प्रदूषित हो रहे थे। अब तीन तरीके से क्वेश्चन पूछा जल संसाधन से, हम तीनों अच्छे तरीके से बता दिए। अब तीनों से कहाँ पूछेगा, पूछे कौन पूछे क्वेश्चन, तीनों में से कोई पूछेगा आप बता पाएंगे। तो इस तरह तैयारी की जाती है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे करा रहा हूँ, अच्छे तरीके से आपकी दिमाग पूरा इमेज में बन जाएगा, सारी चीज़ें कहीं से भी पूछेगा तुरंत आप आंसर बता पाओगे। अब क्वेश्चन नंबर फोर, बहुउद्देशीय परियोजना क्या है, देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुउद्देशीय परियोजना क्या है, देखिए मैं आगे से लिख भी दूँ, वेरी वेरी मोस्ट I प्रश्न है। बहुउद्देशीय परियोजना क्या है, तो बहुउद्देशीय परियोजनाओं को स्वतंत्रता के पश्चात शुरू किया गया था।
जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ, आज़ाद हुआ, उसके बाद बहु बहुउद्देशीय परियोजना क्या हुआ था, शुरू हुआ था। इस परियोजना का उद्देश्य नदी के जल को संग्रहित करके जल संसाधनों का समुचित प्रबंधन विकसित करना था। बहुउद्देशीय परियोजना का जो कार्य था ना, वो क्या करा था कि इस परियोजना का उद्देश्य इसलिए था कि नदी के जल को क्या किया, संग्रहित करके इकट्ठा कर कर और जल संसाधनों का समुचित क्या किया जाता, प्रबंधन विकसित करना हमारा बहुउद्देशीय परियोजना कहलाता है। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चन नंबर फोर अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा क्वेश्चन नंबर फोर में आप लोगों से। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ेंगे और क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का नाम लिखिए। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का नाम लिखना है तो आप उत्तर लिखेंगे कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है भाखड़ा नांगल परियोजना। क्या? भाखड़ा नांगल परियोजना। यहाँ मैं इसलिए हाईलाइटेड कर दिया हूँ कि इसको ब्लैक पेन से आपको लिखना है, ब्लैक पेन से एग्जाम में लिखना है। ठीक है, कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या है, भाखड़ा नांगल परियोजना है और यह सतलज नदी पर निर्मित है। जहाँ पे हाईलाइटेड किया हूँ इसको ब्लैक पेन से लिखना है, इसको भी आपको ब्लैक पेन से लिखना है। तो सतलज नदी पे है कौन, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना कौन, भाखड़ा नांगल परियोजना। तो भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या है, भाखड़ा नांगल परियोजना, जो कि सतलज नदी पे। क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट होता हुआ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। जल्दी से क्वेश्चन बढ़ेंगे अगले बार question number six. Question number six है अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय जल विवादों की एक सूची तैयार करें। ठीक है, तो अंतर्राज्यीय जो अंतर्राज्यीय जल है उनके विवादों की एक सूची तैयार करें। तो देखिए भारत के प्रमुख अंतर्राज्यीय जल विवाद निम्नलिखित हैं। अब कौन कौन है देख लीजिए, अच्छे तरीके से समझ लीजिए। पहला है कावेरी नदी जल विवाद। पहला क्या है, कावेरी नदी जल विवाद। यह तमिलनाडु एवं कर्नाटक के बीच में है। कावेरी नदी जल विवाद यह तमिलनाडु एवं कर्नाटक के बीच में है। दूसरा कृष्णा नदी जल विवाद, जो कि यह जल विवाद कहाँ, महाराष्ट्र और कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश के बीच में है। कृष्णा नदी जल विवाद कहाँ पे है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के बीच में। और तीसरा रावी व्यास नदी जल विवाद, जो कि यह जल विवाद पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के बीच में है। तो यह था अंतर्राज्यीय जल विवाद की एक सूची। तो अंतर्राष्ट्रीय जल विवाद तीन है, कावेरी नदी जल विवाद, कृष्णा नदी जल विवाद और रावी ब्यास नदी जल विवाद। और यह कहाँ कहाँ किनके किनके बीच है ये भी मैं लिख दिया हूँ। कावेरी नदी जल विवाद तमिलनाडु कर्नाटक के बीच, कृष्णा नदी जल विवाद महाराष्ट्र कर्नाटक आंध्र प्रदेश के बीच, रावी ब्यास नदी जल विवाद पंजाब हरियाणा और राजस्थान के बीच। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ चलते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे है, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत के किन्हीं दो जल विद्युत परियोजनाओं के नाम लिखिए। भारत के किन्हीं दो जल विद्युत परियोजना के नाम लिखना है, किन्हीं दो जल विद्युत परियोजना के नाम। उत्तर कैसे लिखेंगे कि भारत की दो जल विद्युत नदी घाटी परियोजनाओं के नाम लिखित हैं। कौन कौन? पहला टिहरी जल विद्युत परियोजना, पहला है टिहरी जल विद्युत परियोजना जो कि भागीरथी एवं भिलंगना नदी पे है। दूसरा दामोदर नदी घाटी परियोजना की जो कि दामोदर नदी पे है। तो भारत की दो जल विद्युत परियोजनाओं के नाम लिखना था, जो कि आपके सामने दिख रहा है कि टिहरी जल विद्युत परियोजना, दूसरा दामोदर नदी घाटी परियोजना। एकदम याद छप जाना चाहिए दिमाग में, आपको क्या होना चाहिए, छप जाना चाहिए। 2022 90% लाने के लिए पढ़ना ना पड़ेगा कि कोई मजाक है, तो मैं इस तरह पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन आप रिवीजन करके बस देखते हुए जाइए, फिर एग्जाम में लिख देंगे उसको। क्वेश्चन नंबर सेवन अच्छे तरीके से क्लियर। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन नंबर एट क्या है उसको ध्यान से समझिए। क्वेश्चन नंबर एट है कि अपने दिन प्रतिदिन के अनुभव के आधार पर जल संरक्षण के लिए एक संक्षिप्त प्रस्ताव लिखिए। आप दिन प्रतिदिन देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, उसी अनुभव के आधार पर आपको बताना है कि जल संरक्षण के लिए एक संक्षिप्त प्रस्ताव लिखना है कि जल संरक्षण है क्या। तो देखिए लिखेंगे आप कि जल संरक्षण के लिए निम्नलिखित प्रयास किए जाने चाहिए। कौन-कौन से प्रयास जल संरक्षण के लिए किए जाने चाहिए उसको हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो पहला है कि वर्षा जल का उचित संरक्षण किया जाना चाहिए। बिल्कुल सही बात, वर्षा जल का उचित संरक्षण करना चाहिए, उसको सही जगह यूज करना चाहिए। घरेलू कार्यों में जल का नियोजित उपयोग किया जाना चाहिए। घरेलू कार्य में जैसे आप नहाते हैं, बर्तन धोते हैं, तो उसका जल का नियोजित उपयोग करना, ये नहीं कि जैसे मर्जी वैसे ज़्यादा से ज़्यादा पानी को नुकसान किया जाए, उसका उचित उपयोग किया जाए, जितना पानी की आवश्यकता है उतना ही पानी खर्च किया जाए। तीसरा है बागवानी आदि में घरेलू कार्यों में उपयुक्त व्यर्थ पानी का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। बागवानी आदि में जैसे फूलों का, उसमें आप लोग बहुत ज़्यादा पानी का उपयोग करते हैं, ठीक है, तो व्यर्थ पानी का प्रयोग किया जा सकता है वहाँ पे, ठीक है। चौथा है जल के व्यर्थ प्रयोग को नियंत्रित किया जाना चाहिए। जल के व्यर्थ, सही, जल जैसे फालतू में आप जल को नुकसान करते हैं, उनके प्रयोग को नियंत्रित किया जाना चाहिए। यही आपका है, कह रहा था कि अपने दिन प्रतिदिन के अनुभव के आधार पर बताइए कि जल संरक्षण के लिए एक संक्षिप्त प्रस्ताव लिखने के लिए बोला था, हमने लिख दिया है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आई होप आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। प्रश्न नंबर आठवां एक बार दिखा देता हूँ, यह है प्रश्न नंबर आठवां, जल्दी जल्दी से नोटिस को कर लीजिए, ठीक है। प्रश्न नंबर नाइन जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न नंबर नाइन है कि भूमिगत जल से क्या आशय है। बहुत प्यारा प्रश्न है कि भूमिगत जल से क्या आशय है। तो आइए जान लेते हैं कि वर्षा के जल की कुछ मात्रा लगभग 22% मिट्टी में प्रवेश कर भूमिगत हो जाती है।
वर्षा का जल की जो वर्षा होती है उसके 22% लगभग जल मिट्टी में प्रवेश करके क्या हो जाता है, भूमिगत हो जाता है, जिसे भूमिगत जल अथवा अधोभूम जल कहते हैं। तो अधोभूम जल पूछे या तो भूमिगत जल पूछे, आप समझ लीजिएगा कि इसी की बात कर रहा है। तो वर्षा का 22% जल अगर भूमिगत में प्रवेश करके भूमिगत हो जाता है उसे ही भूमिगत जल अथवा क्या अधोभूम जल कहते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 9 अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, कोई भी समस्या नहीं होगी क्वेश्चन नंबर 9 में। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 10वें की तरफ। आइए क्वेश्चन नंबर दसवां, क्वेश्चन नंबर दसवां वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है। कह रहा है कि महासागरीय जल के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है? जो महासागरीय जल के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है यह पूछ रहा है। तो उत्तर लिखेंगे कि महासागरीय जल के अंतर्गत महाद्वीपों के मध्य स्थित, महासागरीय जल के अंतर्गत महाद्वीपों के मध्य स्थित सागर, लघु सागर तथा खाड़ी का जल शामिल है। ठीक है, महासागरीय जल के अंतर्गत महाद्वीपों के मध्य स्थित सागर, लघु सागर, खाड़ी का जल शामिल है। यही पूछ रहा है कि महासागरीय जल के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है, तो सागर को, लघु सागर को और खाड़ी को शामिल किया जाता है। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 10 अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 देख लीजिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं के किन्हीं तीन प्रतिकूल प्रभावों को बताइए। बहुउद्देशीय परियोजना जो होती है उनकी किन्हीं तीन प्रतिकूल प्रभाव को बताना है। तो पहला है पर्यावरणीय प्रभाव, दूसरा है मृदा की उर्वरता पर प्रभाव और तीसरा है, उम, पारदर्शिक जल विवाद। तीसरा पारदर्शिक जल विवाद। ये जो तीन आपको दिखाई दे रहे हैं यह बहुउद्देशीय परियोजना के किन्हीं तीन प्रतिकूल प्रभाव हैं। ठीक है, तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 11 भी अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस वीडियो में हमने टोटल 11 क्वेश्चन डिस्कस किया है, जो कि इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा आप बता पाएंगे। पूरा एकदम अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चंस को मैंने कवर कर दिया है, ये क्वेश्चंस बाहर नहीं जाएगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से। ठीक है, बस वीडियो को पूरा अगर ईमानदारी से आपने देखा है, समझा है, तो 100% मैं कह सकता हूँ गारंटी है कि आप बोर्ड एग्जाम में टॉप करके आएंगे। ठीक है, 90 प्लस मार्क्स आपका आने वाला है। जितना वीडियो बनाऊँगा सिर्फ आप देखते जाएंगे। तो चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।